नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका द ऑटोमोटिव्स में और आज हम बात करेंगे कि टू stroke पेट्रोल engine कैसे काम करता है। आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कि टू stroke engine के की कंपोनेंट्स कौन से हैं, टू stroke engine का कंस्ट्रक्शन कैसा होता है और टू stroke पेट्रोल engine काम कैसे करता है। तो शुरुआत करते हैं की कंपोनेंट से। तो इंजन में मेजर कंपोनेंट में सबसे पहले आता है इंजन हेड, उसके साथ होता है इंजन ब्लॉक और लास्ट में होता है क्रैंक केस। उसके साथ आएगा एक ट्रांसफर पोर्ट, दूसरी साइड होगा इंटेक पोर्ट और एग्जॉस्ट पोर्ट। ये सभी मिलकर बनाएंगे सिलेंडर का हाउसिंग, जिसे इंजन हाउसिंग भी कहा जाता है। फिर आता है पिस्टन, जिसमें मोस्टली दो रिंग लगी होती है, जिसे कंप्रेशन रिंग कहा जाता है, और उसके बिल्कुल नीचे लगी होती है पिस्टन पिन, जो कि पिस्टन को कनेक्टिंग रोड के साथ कनेक्ट करने का काम करती है। उसके बाद आता है कनेक्टिंग रोड, जिसके छोटे सिरे को स्मॉल एंड बियरिंग कहा जाएगा और बड़े वाले सिरे को बिग एंड बियरिंग। उसके बाद आएगा क्रैंकशाफ्ट, जो कि आउटपुट शाफ्ट भी कहा जाता है, और लास्ट में होगा एक स्पार्क प्लग, जो कि इग्निशन सिस्टम का पार्ट है। अब आता है कंस्ट्रक्शन के ऊपर। तो इंजन सिलेंडर में पिस्टन को फिट किया जाएगा, जिसमें जो पिस्टन रिंग है वो सीलिंग इफेक्ट प्रोवाइड करेगी। अब जो पिस्टन के पिस्टन पिन है उसके साथ कनेक्टिंग रोड का स्मॉल एंड जो है वो कनेक्ट होगा। अब कनेक्टिंग रोड के बिग एंड के साथ जो क्रैंकशाफ्ट है उसकी वेब को कनेक्ट किया जाएगा, जबकि क्रैंकशाफ्ट क्रैंक केस के ऊपर माउंट की गई होगी। अब जो पिस्टन हेड है उसमें स्पार्क प्लग को कनेक्ट किया जाएगा ताकि वो कंबशन चैम्बर के अंदर स्पार्क प्रोवाइड कर सके। अब बात करते हैं वर्किंग की। तो इंजन में मेनली दो स्ट्रोक होते हैं, जिसमें से पहला है अपवर्ड स्ट्रोक, जिसमें दो प्रोसेस होती है। पिस्टन के नीचे संप में इंटेक पोर्ट में से फ्यूल आएगा, जबकि पिस्टन के ऊपर कंबशन चैम्बर में एग्जॉस्ट पोर्ट और ट्रांसफर पोर्ट क्लोज होने पर फ्यूल कंप्रेस होगा और अपवर्ड स्ट्रोक के खत्म होने से थोड़े पहले जो स्पार्क प्लग है वो स्पार्क करेगा और फ्यूल को इग्नाइट करेगा, जिसके कारण फ्यूल इग्नाइट होगा और फ्यूल का कंबशन स्टार्ट हो जाएगा। अब डाउनवर्ड स्ट्रोक स्टार्ट होने पर पिस्टन के नीचे क्रैंक केस में फ्यूल कंप्रेस होगा, मगर इंटेक पोर्ट क्लोज होने पर फ्यूल ट्रांसफर पोर्ट से ऊपर कंबशन चैम्बर में आ जाएगा। अब उसी फ्यूल के धक्के की मदद से जो पहले फ्यूल की बर्निंग से हुआ एमिशन है वो एग्जॉस्ट पोर्ट की मदद से बाहर निकल जाएगा और जो कंबशन चैम्बर है वो फिर से नए फ्यूल से भर जाएगा।
तो इन दोनों स्ट्रोक के साथ टू stroke engine अपनी एक साइकिल कंप्लीट करेगा। अब दो स्ट्रोक वाले इंजन में मेनली एक ही प्रॉब्लम होती है और वो है स्कैवेंजिंग की। स्कैवेंजिंग का मतलब है एक ऐसा प्रोसेस जिसमें फ्रेश चार्ज को कंबशन चैम्बर में एंटर करवाने के साथ साथ एग्जॉस्ट गैस को धक्का देके बाहर निकाला जाता है। दो स्ट्रोक वाले इंजन में मैक्सिमम केस में थोड़ा कच्चा फ्यूल बाहर निकल जाता है, जिसके कारण इंजन की फ्यूल एफिशिएंसी नहीं मिलती। हालांकि स्कैवेंजिंग की प्रोसेस को एफिशिएंट बनाने के लिए जो एग्जॉस्ट पोर्ट और ट्रांसफर पोर्ट है उन दोनों की पोजीशन को थोड़ा अल्टर यानी कि ऊपर या नीचे किया जाता है। तो कमेंट में हमें बताइए कि आपको वीडियो कैसा लगा और अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजिए और शेयर कीजिए, साथ में सब्सक्राइब कीजिए द ऑटोमोटिव्स चैनल को ताकि नए लेटेस्ट टेक्नोलॉजिकल वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिला रहे।